नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल jobs wale bhaiya में। आज हम लोग बात करेंगे कार्यपालक सहायकों के लिए जो खुशखबरी निकल के आई है सामने, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स। अगर जो भी कार्यपालक सहायक में पहले से कार्यरत हैं, जो भी हमारे मित्रगण या फिर बहुत लोग ऐसे हैं जिनका पैनल में नाम पहले से है और उनकी ज्वाइनिंग नहीं हो पा रही है, उन लोगों के लिए भी न्यूज़ काफ़ी जल्दी आने वाली है, तो वो लोग घबराएँ नहीं, थोड़ा सा और धैर्य धारण करें, शायद जल्दी ही आप लोग के लिए भी कुछ अच्छी खबर निकल के सामने आएगी। जैसा कि अभी चुनावी वर्ष है, तो इस चुनावी वर्ष में कुछ भी निगेटिव होने की संभावनाएँ काफ़ी कम रहती हैं किसी भी गवर्नमेंट की हों, तो इसी के अनुसार आप लोग भी सोच सकते हैं। और जो भी न्यूज़ सामने निकल के आज आया है, आप ये भी देख सकते हैं कि क्या किया जा रहा है। तो अगर आपको पूरी सच्चाई जाननी है, पूरी न्यूज़ जाननी है, पूरी बातें जाननी है, तो आपको वीडियो के लास्ट तक बरकरार रहना पड़ेगा, तभी जाके आपको पता चलने वाला है कि हाँ, बिहार सरकार ने ऐसा क्या अनाउंस किया है कार्यपालक सहायकों के लिए कि जो कि अच्छा होने वाला है, या फिर एकदम अच्छा है ही क्योंकि वो अनाउंस हो चुका है। उन लोगों के लिए काफ़ी खुशी की बात है जो पहले से कार्यरत हैं, और जो जिनका नाम पैनल में है उन लोगों के लिए भी अच्छी न्यूज़ है। क्या है कि वो लोग भी काफ़ी इनसिक्योर रहते हैं अपने जॉब के लिए सोच के कि अगर मैं ज्वाइनिंग कर भी लूँगा तो क्या पता नहीं क्या होगा क्या नहीं, क्योंकि संविदा की बहाली है और इसका डेट फिक्स होता है कि फ़लाने तिथि तक ही आपका कार्य दिवस होता है, जो कि उसी को आज की न्यूज़ में हम लोग देखेंगे। आज जो न्यू न्यूज़ निकल के आई है कि क्या विस्तार किया गया है या क्या किया गया है। तो चलिए सीधा बिना देर किए हुए हम लोग ऑफिशियल पीडीएफ पे चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आपके सामने लेटर यहाँ पर निकला हुआ है, आज के ही डेट का निकला था ये लेटर। तो बिहार सरकार पंचायती राज विभाग, प्रेषक अमृतलाल मीणा, प्रधान सचिव सेवा में सभी जिला पदाधिकारी बिहार। तो आगे लेटर में क्या कह रहा है कि विषय ग्राम पंचायत कार्यपालक सहायकों की सेवा अवधि विस्तार के संबंध में, मतलब कि सेवा का विस्तार हो गया है या फिर करना है, उसके संबंध में लेटर जारी किया गया है। तो आगे पढ़ते हैं बिना देर किए हुए। महाशय, राज्य सरकार द्वारा प्रत्येक ग्राम पंचायत कार्य कार्यालय में सूचना प्रौद्योगिकी का उपयोग बढ़ाने तथा ग्राम पंचायत कार्यालय के कार्यों की प्र, प्रभावी प्रबंधन हेतु मंत्री परिषद की स्वीकृति के पश्चात विभागीय संकल्प संख्या चालीस पैंतालीस दिनांक 25 जुलाई 2018 द्वारा सभी ग्राम पंचायतों में जिला स्तर पर बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन के पैनल से एक एक कार्यपालक सहायक का नियोजन करने का प्रावधान किया गया था। और दूसरा पॉइंट है कि विभागीय संकल्प संख्या चालीस पैंतालीस दिनांक पच्चीस सात दो हज़ार अठारह की कंडिका तीन के पारा तीन में यह स्पष्ट किया गया है कि इन कार्यालय कार्यपालक सहायकों का नियोजन मानदेय के आधार पर दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार बीस तक के लिए होगा, जिसे आवश्यकता अनुसार आगे भी जारी रखा जा जाएगा। तो इनका जो कार्यकाल था वो इकतीस मार्च तक था इसके अनुसार। और आगे देखिए क्या कहते हैं। ग्राम पंचायत कार्यपालक सहायकों द्वारा वित्त आयोग से संबंधित योजनाओं के आंकड़े, प्रतिवेदन, लेखा विवरणी आदि की प्रविष्टि ई पंचायत की विविध पीईएस एप्लीकेशन में किया जाना है। इन ग्राम पंचायत कार्यपालक सहायकों द्वारा आरटीपीएस केंद्रों का संचालन एवं जीपीडीपी के संबंधित कार्य तथा पंचायत स्तर के अन्य कार्यों के अतिरिक्त वरीय पदाधिकारियों द्वारा सौंपे गए पंचायत संबंधित अन्य कार्यों का निष्पादन भी किया जाना है। तो साथ ही ग्राम पंचायत सचिव की कमी को देखते हुए इनकी सेवा का अन्य विविध कार्यों में जिला पदाधिकारी द्वारा लिया जाता है। मतलब कि काम बहुत सारे पड़े हुए हैं जिसको करने वाला कोई नहीं है, तो ये काफ़ी मदद करते हैं, कार्यपालक सहायक हैं, इन बहुत सारा काम ये लोग कर देते हैं। यहाँ की यहाँ तक कि यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि पंचायत सचिव तक की कमी है, उनको भी यही लोग पूरा कर रहे हैं। तो सोचिए कितना इम्पोर्टेंस होता है और इन लोग की वेतन में वृद्धि बहुत कम वेतन इन लोगों को मिलता है, पंद्रह सोलह हज़ार इनको मिल रहा है, पहले तो बारह तेरह हज़ार ही मिलता था। तो इन लोगों के बारे में गवर्नमेंट को सोचना पड़ेगा, क्योंकि अच्छे खासे हर एक ज़िला में ये लोग, इन लोगों की संख्या बहुत है। तो सोचना चाहिए गवर्नमेंट को, थोड़ी सैलरी बढ़ानी चाहिए। काफ़ी इस पर काम हो भी रहा है, देखते हैं कहाँ तक होगा। तो आगे चलिए देखते हैं क्या है लेटर में। चार नंबर पे ये है कि विभागीय पत्रांक पंद्रह दिनांक तीस तीन दो हज़ार बीस द्वारा ग्राम पंचायत कार्यपालक सहायकों की सेवा अवधि का विस्तार एक अप्रैल 2020 से इकतीस मई 2020 तक जारी रखने का निर्णय लेते हुए सभी जिला पदाधिकारी को पत्र निर्गत किया गया है। वर्तमान में पुनः ग्राम पंचायत कार्यपालक सहायकों की सेवा अवधि का विस्तार एक जून 2020 से इकतीस मार्च 2021 तक इस शर्त के साथ किया जाता है कि वे पैरासॉफ्ट, आईएमआईएस, निश्चय सॉफ्ट आदि का अद्यतन करने का कार्य अनिवार्यतः करेंगे। पंचायती राज विभाग का यह कार्य सतत अद्यतन नहीं रखने वाले कार्यपालक सहायकों की संविदा को समाप्त करते हुए कि किसी भी समय सेवा से हटाया जा सकता है। मतलब कि अगर जो लोग इस कार्य को नहीं करेंगे, मतलब कि जो सॉफ्टवेयर पे, जिस सॉफ्टवेयर पे इन लोगों को काम करना होता है, पैरासॉफ्ट, I am I S या निश्चय सॉफ्ट आदि का अद्यतन अगर इसका जानकारी नहीं रखते हैं तो इन लोगों को हटाया भी जा सकता है कभी भी। तो इसीलिए इनकी इसकी जानकारी ज़रूरी है इन लोगों को। आगे देखते हैं। अतः अनुरोध है कि नियोजित ग्राम पंचायत कार्यपालक सहायकों की सेवा को जारी रखने के संबंध में अपने स्तर से सभी संबंधित संबंधितों का उक्त वक्त निर्देशित किया जाना जाए की व्यवस्था की जाए। तो इन लोगों का जो विस्तार है एक इकतीस मार्च 2021 तक इन लोगों का विस्तार कर दिया गया है। और कुछ दिन पहले ऐसा न्यूज़ निकल के आ रहा था सामने कि इन लोगों को परमानेंट कर दिया गया है, लेकिन जैसा कि लेटर ये सब देखने के बाद ऐसा लगता है कि ऐसा है नहीं अभी तक। तो जल्दी सरकार इस दिशा में भी कुछ करेगी, इन लोगों को परमानेंट करेगी ज़रूर, क्योंकि ये लोग बहुत काम करते हैं, बहुत मदद करते हैं बिहार सरकार की। तो और जिनका नाम अभी पैनल में पहले से पड़ा हुआ है, उन लोगों के लिए भी ये देखने के बाद वो लोग भी खुश हो जाएँगे कि हाँ भाई चलो कि इन लोगों का विस्तार किया जा रहा है और जल्दी आप लोग के लिए भी कुछ बहाली की प्रक्रिया की जाएगी, क्योंकि काम बहुत सारे बढ़ गए हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं लेटर में कि बहुत सारे काम हैं। तो काम ज़्यादा होने के कारण से और जो बचे हुए हैं पैनल में उन लोगों को भी जल्दी ही बुलाया जाएगा। तो घबराएँ बिल्कुल नहीं, थोड़ा सा धैर्य धारण किए रहें आप लोग भी। और आप लोगों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें कि आगे भी आपको सबसे पहले जानकारी मिलती रहे, क्योंकि हम लोग जो भी सटीक जानकारी होती है वही आपको इस चैनल पर डाली जाती है, जो प्रूव्ड होती है। ऐसे ही कुछ भी उल्टा पुल्टा नहीं डाला जाता है यहाँ पे। तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें चैनल को, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। और मेरे अगले वीडियो तक के लिए इंतज़ार करें, तब तक के लिए धन्यवाद।